यूनाइटेड किंगडम में होने वाली प्रवासी राजस्थानियों के इवेंट्स के आयोजन और खबरों से First India News जुड़ेगा। अब First India news R A UK का मीडिया और इवेंट पार्टनर होगा। इसका औपचारिक प्रस्ताव लेकर राजस्थान एसोसिएशन के ट्रस्टी और overseas friends of Bhajpa UK के अध्यक्ष कुलदीप सिंह ने First India News के दफ्तर पर पहुंचे, जहां First India News के CEO and managing editor Pawan Arora ने कुलदीप सिंह का स्वागत किया। इस मौके पर First India News के एडिटर जिनेन्द्र सिंह शेखावत भी मौजूद रहे। इस दौरान दोनों में कई विषयों को लेकर चर्चा हुई और इस मौके पर pawan arora ने कहा कि UK के प्रवासी राजस्थानी फर्स्ट इंडिया के साथ जुड़ना चाहते हैं, लिहाजा फर्स्ट इंडिया UK में होने वाले इवेंट्स और कार्यक्रमों की कवरेज करेगा। अब UK में फर्स्ट इंडिया का रेजिडेंट एडिटर और स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट भी होगा, ताकि राजस्थान में रह रहे प्रवासी राजस्थानियों के परिजन और देश के अन्य हिस्सों में रह रहे लोग खबर और इवेंट्स की जानकारी आसानी से ले सके। फर्स्ट इंडिया से खास बातचीत में कुलदीप सिंह ने फर्स्ट इंडिया की कार्य प्रणाली की सराहना की और कहा कि राजस्थान का व्यक्ति बाहर जाकर भी राजस्थान को नहीं भूला है, राजस्थान की मिट्टी के बारे में आज भी जागृत है और चाहता है कि राजस्थान से जुड़ाव बना रहे। उन्होंने फर्स्ट इंडिया की तारीफ करते हुए कहा कि फर्स्ट इंडिया ने हमारा काम आसान कर दिया, जो काम हम नहीं कर सके वो फर्स्ट इंडिया ने कर कर दिखाया है। First India News के CEO and managing editor pawan arora और राजस्थान एसोसिएशन के ट्रस्टी कुलदीप सिंह शेखावत से खास बातचीत की हमारी एसोसिएट एडिटर श्वेता मिश्रा अवस्थी ने। देखिए।
आज हमारे साथ बेहद खास मेहमान मौजूद हैं, उनसे रूबरू कराऊं आपको। हमारे साथ कुलदीप सिंह शेखावत जी हैं, जो कि राजस्थान एसोसिएशन UK के ट्रस्टी भी हैं और साथ ही बीजेपी प्रेसिडेंट हैं UK से, यूनाइटेड किंगडम से, और CEO and managing editor pawan arora ji भी है। अब किस तरह से फर्स्ट इंडिया फैमिली के साथ जुड़ाव हो रहा है, जुड़ रहा है, उस पर हम बातचीत करेंगे। लेकिन पहले पवन सर, आपसे ही मेरा सवाल रहेगा कि राजस्थान, राजस्थान के दायरे से निकलकर हिंदुस्तान पूरा, वो तो फर्स्ट इंडिया ने कवर कर ही लिया है, लेकिन अब पहुंच हो गई है यूनाइटेड किंगडम तक, तो ये किस तरह से जुड़ाव रहेगा और कैसे हमारे प्रवासी राजस्थानियों के साथ सीधे तौर पर जुड़ सकेगा फर्स्ट इंडिया भी, और साथ ही बाहर रहने वाले जो प्रवासी राजस्थानी हैं वो राजस्थान से जुड़ाव रख सकेंगे?
हाँ। बिल्कुल ठीक है। श्वेता, तुम्हें ध्यान ही होगा और हमारे सभी दर्शकों को भी ध्यान होगा, कुछ समय पहले लंदन में एक कार्यक्रम हुआ था जो कि राजस्थान एसोसिएशन UK ने आयोजित किया था। जीवण नाम का एक कार्यक्रम था जिसमें हमारे राजस्थान के जितने भी प्रवासी वहाँ हैं एक बहुत बड़ी संख्या में वहाँ एकत्र हुए थे और बहुत ही रंगारंग प्रस्तुतियाँ उन्होंने दी थी।
जी।
वहीं वेदांता के अनिल अग्रवाल जी, लक्ष्यराज सिंह मेवाड़, ये लोग भी वहाँ उपस्थित थे और एक बहुत ही आप कह सकते हैं समरसता वाला कार्यक्रम था। सभी लोग कुछ कुछ चीज़ें घरों से भी बना के लाए थे और वहाँ पे दाल बाटी चूरमे का आनंद सबने लिया था। तो एक आप कह सकते हैं कि घर से दूर घर वाली फीलिंग थी। तो वहाँ मुझे भी आमंत्रित किया था, तो मैं भी वहाँ गया था। तो वहीं पे कुलदीप सिंह जी से भी मिलना हुआ। कुलदीप सिंह जी शेखावत जो हैं वहाँ बहुत ही जानी मानी हस्ती हैं और बीजेपी के प्रेसिडेंट भी हैं और राजस्थान एसोसिएशन UK के ट्रस्टी भी हैं। तो वहाँ जब हमने उस कार्यक्रम की जो कवरेज की थी, उसके बाद न्यूज़पेपर में जो कवरेज हुई थी, वो लोगों को बहुत अच्छी लगी।
जी। हम्म, हम्म।
और उन लोगों ने कहा, सभी वहाँ जो प्रवासी हैं उनने चाहा कि हम फर्स्ट इंडिया के साथ अपना जुड़ाव बढ़ाएं, इनके साथ हम और ज़्यादा जुड़ना चाहते हैं, ताकि जो प्रवासी राजस्थानी वहाँ रहते हैं वो वहाँ क्या उपलब्धियाँ हासिल कर रहे हैं, कितना अच्छा काम कर रहे हैं, उसकी जानकारी उनके यहाँ के परिवारजनों को, यहाँ उनके गांव वालों को, यहाँ उनके कस्बे वालों को भी मालूम चले कि वो वहाँ जाके क्या कर रहे हैं, जंगल में मोर नाचा किसने देखा।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल।
तो वो इस आशय से हमसे जुड़ना चाहते थे। तो आज कुलदीप सिंह जी एक औपचारिक पत्र हमारे लिए लेकर के आए हैं कि हम उनके मीडिया पार्टनर और इवेंट पार्टनर बने और भविष्य में जितनी भी लंदन में कवरेज होगी या जितने भी इवेंट्स होते हैं वो सब हम करेंगे। जितने भी इवेंट होंगे, चाहे वो आ, आप कह सकते हैं मतलब सांस्कृतिक कार्यक्रम हो, चाहे वो पॉलिटिकल कार्यक्रम हो, चाहे वो कोई और आ, सामाजिक कार्य का कार्यक्रम हो, कभी ब्लड डोनेशन कैंप होते हैं, कभी कुछ और होता है, या और कोई उपयोगी कार्यक्रम होते हैं, तो वो सब हम उनके साथ जुड़ करके एज मीडिया पार्टनर उनका आयोजन भी करेंगे और उनका कवर भी करेंगे। तो इस पर्पज़ से आज कुलदीप सिंह जी आए, मैं इनका यहाँ बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और अपनी शुभकामनाएं, पूरे फर्स्ट इंडिया परिवार की शुभकामनाएं आपके माध्यम से लंदन में, UK में रह रहे हमारे सारे प्रवासी राजस्थानी भाइयों तक पहुंचाना चाहता हूं। निश्चित तौर पे आपका हमारा जुड़ाव बहुत ही उपयोगी साबित होगा और राजस्थान और लंदन या राजस्थान और UK के बीच में एक बहुत ही मजबूत ब्रिज का काम करेगा।
बिल्कुल, बेहद अहम बात आपने कही पवन जी। लेकिन कुलदीप जी, आसान नहीं होता है सभी जो प्रवासी राजस्थानी उनको सबको एकजुट करना, एक साथ एक बुलावे पर कोई कार्यक्रम हो, सब एकत्रित हो जाएं और UK हो, लंदन हो, लेकिन नजर आए कि वो राजस्थान ही, मिनी राजस्थान नजर आए। तो अब जबकि जुड़ाव फर्स्ट इंडिया के साथ हो रहा है, आपको क्या लगता है कितना फायदेमंद ये रहेगा ताकि दोनों जगह प्रवासी सब बाहर चले जाते हैं, यहाँ परिवारजन होते हैं, नहीं मिलना हो पाता है, लेकिन कम से कम इसके जरिए ही एक दूसरे से जुड़ाव बना रहेगा, कितना फायदेमंद होगा आपको लगता है?
श्वेता जी, सबसे पहले मैं पवन जी का धन्यवाद करूंगा। अगर ये आते नहीं तो हमें पता नहीं लगता और हम राजस्थान की जनता को भी नहीं पता लगता कि इस तरह का कार्यक्रम होता है। तो फर्स्ट इंडिया टीम को धन्यवाद और पवन जी का विशेष धन्यवाद।
Thank you.
ये पधारे, यहाँ से वहाँ तक आए, हमारे कार्यक्रम में आए। जब कार्यक्रम में आए तो इन्हें समझ, समझ आया कि राजस्थान की जनता क्या करती है, यहाँ पर किस तरह से रहती है, क्या कार्यक्रम करती है, किस तरह उनका जुड़ाव है।
Yes.
अब हम चाहते थे कि वो जुड़ाव राजस्थान में नजर आए। पवन जी से बेटर कौन था? ये जब आए तो हमने इनसे, इनको प्रस्ताव दिया कि हम ऐसा कुछ करना चाहते हैं, तो इसके ऊपर काफ़ी मंत्रणा हुई और अब ये निर्णय हो गया। आज इनको हमने ऑफिशियली इनवाइट कर लिया कि भैया अब आप हमारे पार्टनर हैं। तो हम यही चाहते थे कि राजस्थान के लोग ये जाने कि भारत से बाहर जाके भी राजस्थान का व्यक्ति राजस्थान को नहीं भूला है।
और राजस्थान की मिट्टी के बारे में वो आज भी जागृत है, चाहता है कि राजस्थान से जुड़ाव बना रहे। फर्स्ट इंडिया ग्रुप ने हमारा काम आसान कर दिया और हम बहुत आभारी हैं आपके पूरे ग्रुप के कि जो काम हम नहीं कर सकते थे वो आपने कर दिया।
Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं एक बात और बताना चाहूँगा कुलदीप जी, आपको आज से ही हमने लंदन में अपना रेजिडेंट एडिटर भी नियुक्त कर दिया है आज से ही, और इसके साथ साथ एक कॉरेस्पॉन्डेंट भी नियुक्त कर दी है वहाँ पे। और अब निश्चित तौर पे जब हमारा वहाँ रेजिडेंट एडिटर होगा, हमारी कॉरेस्पॉन्डेंट वहाँ होगी, तो वहाँ जो भी कार्यक्रम होते हैं या जो भी वहाँ की खबरें हैं, जो भी वहाँ की दिन प्रतिदिन की घटनाएं हैं, उनकी सीधी रिपोर्टिंग, 24 घंटे रिपोर्टिंग अब उपलब्ध हो गई है राजस्थान में, पूरे देश में First India News चैनल के माध्यम से, first India English daily newspaper के माध्यम से और first India plus OTT platform के माध्यम से।
जी। जी। क्या
तो ये हमने एक तरह से अपना ऑफिस वहाँ खोल दिया है और अब मैं सोचता हूँ कि कोई कमी रहेगी नहीं।
बहुत बहुत ना साहब, बहुत बढ़िया।
Thank you.
देखिए, जब दो मजबूत चीज़ें एक साथ आती हैं तो वो और मजबूत होती है। और जब राजस्थान की संस्कृति की बात की जाए, कल्चर की बात की जाए, तो ये तो ज़रूर है कि वो सिर्फ राजस्थान तक सीमित नहीं है। लेके कुछ लोग दूर जाते ज़रूर हैं, लेकिन उसे जिंदा रखना बड़ी बात होती है। और राजस्थान एसोसिएशन UK यही काम कर रहा है और बड़ी बात है। और कह सकती हूँ मैं कि आने वाले वक्त में राजस्थान में भी वो तस्वीरें नजर आएंगी जो आप घर बैठे देख सकेंगे। फिर वो तीनों प्लेटफॉर्म हो, First India News channel, First India English newspaper और सबसे अहम हो जाता है ओटीटी प्लेटफॉर्म, जहां आप कहीं भी रहकर कार्यक्रमों को भी देख सकेंगे, न सिर्फ UK लंदन में बल्कि आने वाले वक्त में कुछ और देशों तक भी हमारी पहुंच होगी। बहुत शुक्रिया सर कुलदीप जी, आपका भी बहुत स्वागत है। कैमरा पर्सन नरेंद्र के साथ Shweta Mishra Awasthi, First India News, Jaipur.